दिनेश लाल यादव भोजपुरी के एक मात्र ऐसे एक्टर है जिनके नाम से भोजपुरी की कई फिल्में बन चुकी है ये सबी फिल्में काफी हिट भी रही है जिसमें निरहुआ भाईल आशे कावारा निरहुआ रिक्षावाला निरहुआ रिक्षावाला टू निरहुआ तो 2014 में आई फिल्म निरहुआ हिंदुस्तानी को यूट्यूब पर एक करोड से अधिक लोग देख चुके हैं ये भोजपुरी फिल्मों का रिकॉर्ड है इसलिए अब इस फिल्म का भी पार्ट टू बनने जा रही है जिसका पोस्टर भी आप लोग देख चुके होंगे दि जागरन और दूसरे कारिक्रम में गाना गाते थे इसके बाद एक एलबम आया एलबम के सफलता के बाद दिनेश की डिमांड बढ़ने लगी दिनेश लाल यादाव पहले भूजपुरी के सिंगर थे इसी दोरान इनका एक एलबम आया निरहुआ सटल रहे ये काफी लोग प्रिय हुआ इसके बाद इस एक्टर को लोग निरहुआ के नाम से पोकारने लगे असली नाम से अधिक लोग इस एक्टर को निरहुआ के नाम से ही जानते हैं दिनेश लाल की अब तक सेकड़ो फिल्म आ चुकी है इसमें सबसे अधिक भोजपुरी एक्टर सामरपाली के स काम कर चुके हैं दोनों की जोड़ी को दर्शत काफी पसंद करते हैं यही कारण है कि फिल्म बनाने वाले डाइरेक्टर्स दोनों को एक साथ अपनी फिल्मों में रखते हैं बता दें कि 2012 में दिनेश लाल यादव बिग बॉस सीजन 6 में सामिल हुए थे बिग बॉस में दिन बॉस के घर में यह सब करना पड़ा नेक्स्ट नए न्यूज रूम से ही ममता की रिपोर्ट